हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे Dirichlet test के बारे में, उसके बाद Abel test के बारे में बात करेंगे। जैसे कि मैं ये हम डिस्कस कर रहे हैं अभी यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट के बारे में, तो हमने एम एन टेस्ट डिस्कस किया, उसके बाद वेस्ट्रास एम टेस्ट डिस्कस किया कन्वर्जेंट को मतलब चेक करने के लिए कन्वर्जेंसी और डाइवर्जेंसी। सो कोई हमारी जो सीरीज ऑफ फंक्शन है वो कन्वर्जेंट है या नहीं है, उसके लिए हमने एम एन टेस्ट फिर वेस्ट्रास एम टेस्ट डिस्कस कर चुके हैं हम, ठीक है। इसी सीरीज में आज हम डिस्कस करेंगे Dirichlet test. Dirichlet test के अकॉर्डिंग हम कैसे चेक करते हैं कि हमारी जो सीक्वेंस ऑफ फंक्शन से बनी हुई सीरीज है, सीरीज ऑफ फंक्शन है, वो कन्वर्जेंट है या नहीं है, यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है या नहीं है, ठीक है। सो ये वाला जो टेस्ट है Dirichlet test, मैंने लिख दिया यहाँ पर more than more stronger than Weierstrass M test. Weierstrass M test मैं लास्ट लेक्चर में डिस्कस कर चुका हूँ, जाके आप वहाँ देख सकते हैं। और ये सारा सिलेबस हमारा CSIR NET JRF, IIT JAM और GATE मैथ्स के पॉइंट ऑफ व्यू से है। जो उसका सारा सिलेबस है वही मैं यहाँ डिस्कस कर रहा हूँ। जो आप कोचिंग सेंटर्स में जाकर पढ़ते हैं वो सारा का सारा मैं यहाँ पर डिस्कस करूँगा। अभी ReAlAnalysis चल रहा है, इसके बाद हम दूसरी दूसरी बुक्स को, दूसरे टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। चलिए देखते हैं क्या होता है Dirichlet test. ये कहता है कि हमारे पास अगर कोई series of function f n x given है, ये कह रहा है कि अगर उसे हम दो सीरीज के, दो अलग अलग सीरीज के प्रोडक्ट में लिख लिख पाएँ, if f n x can be written as a product of two functions u n x and v n x, ठीक है, that is f summation f n x मतलब series of function f n x is written as summation u n x and v n x such that v n x is monotonically decreasing and converge to zero uniformly. इसमें जो वी एन एक्स है वो मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग हो और यूनिफॉर्मली कन्वर्ज हो जीरो पर। सेकंड कंडीशन ये है कि the S O P S of जो हमारा यू एन है, S O P S of U N, S O P S of summation of U N is uniformly bounded and U N V N is uniformly convergent. अगर ये दो कंडीशन फुलफिल होती है, ठीक है, कि एस ओ पी एस इसका यूनिफॉर्मली बाउंडेड होता है, तो फिर हम ये कहेंगे जो हमारा समेशन यू एन और वी एन है वो यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होता है। तो Dirichlet test के लिए दो कंडीशंस हो गई हमारे पास कि पहली बात तो ये हो गई कि हमारा जो एफ एन एक्स है उसको हम प्रोडक्ट के फॉर्म में लिख पाएँ, प्रोडक्ट ऑफ टू फंक्शन के फॉर्म में लिख पाएँ। फिर दोनों फंक्शंस में जो वी एन है वो मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग होना चाहिए और कन्वर्ज करना चाहिए जीरो पर यूनिफॉर्मली, और जो यू एन एक्स है वो यूनिफॉर्मली बाउंडेड होना चाहिए। अगर ये दो कंडीशन फुलफिल होती हैं तो हम कहते हैं कि summation u n x and summation v n x, summation u n x into v n x क्या होगा, यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होगा। ओके, चलिए इसके ऊपर कोई example देख लेते हैं समझने के लिए। जैसे ये example लिया मैंने यहाँ पर, summation f n x equal to minus one to the power n minus one n plus x square where x belongs to set of real number. Let u n x equal to minus 1 to the power n minus 1, v n x equal to 1 upon n plus x square. Okay, here v n x is decreasing, ये v n x decreasing function, decreasing sequence है, ठीक है ना।
ये हमारे पास एक डिक्रीजिंग सीक्वेंस है एंड लिमिट इसकी ये टेंड कर रही है, मतलब इसकी लिमिट जीरो आ रही है, मतलब टेंडिंग टू जीरो, कन्वर्ज कर रही है जीरो के ऊपर वी एन एक्स, ठीक है। और एस ओ पी एस हम निकालेंगे वी एक्स का, ठीक है, sequence of partial sum, in short मैं एस ओ पी एस बोल रहा हूँ इसको, मैं डिस्कस कर चुका हूँ पहले लास्ट लेक्चर में एस ओ पी एस क्या होता है, कैसे निकालते हैं, वो भी मैं डिस्कस किया है, क्या होता है वो भी डिस्कस किया है, आप जाके मेरा लास्ट लेक्चर देख सकते हैं। Okay, so S O P S sequence of partial sum of U N X क्या हो जाएगा, वन, मतलब क्या निकालते हैं इसमें एस वन, फिर S one plus S two, फिर S one plus S two plus S three, और फिर जब हम एस एन तक जाते हैं, यहाँ पर यू एन लिखा हुआ है, तो S one plus S two plus S three up to S N तक, ये सारे के सारे यहाँ पर लिखने होते हैं, ठीक है। तो one plus minus one plus minus one plus ऐसे आता चला जाएगा। तो जब जब इवन आएगा जीरो हो जाएगा इनका सम करने पर, अगर इसका ये एन की वैल्यू अगर ऑड होती है तो वन हो जाएगा, ठीक है, एक वन रह जाएगा, बाकी सारे कैंसिल हो जाएंगे। लेकिन अगर इवन होते तो सारे के सारे कैंसिल हो जाएंगे, जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ये आ गया हमारे पास, that is r equal to one to n U R x equal to sequence of partial sum of summation U N x is bounded unbounded by zero and one. बस दो ही वैल्यू आ रही है जीरो एंड वन, तो मतलब इसकी पूरी जो ये series है इसमें एस ओ पी एस में सिर्फ दो ही वैल्यू आ रही है, जीरो और वन, तो इसका मतलब ये बाउंडेड हो गया। तो दोनों कंडीशन फुलफिल हो गई कि वी एन एक्स हमारा डिक्रीजिंग है और कन्वर्ज कर रहा है जीरो के ऊपर, और वी एन एक्स जो था वो हमारा क्या है, यूनिफॉर्मली बाउंडेड है। तो हम कहेंगे कि हमारी जो गिवन सीक्वेंस ऑफ फंक्शन है, series ऑफ फंक्शन है, ये summation f n x equal to minus one to the power n minus one upon n plus n square, ये जो हमारी सीक्वेंस ऑफ फंक्शन है, series of function गिवन है, ये क्या है, यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है, ठीक है। बात सिंपल सा समझ में आ गया होगा, सिंपल example इसके ऊपर लिया है मैंने। हालांकि सारे टेस्ट इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, कहाँ पे कौन सा टेस्ट लगाना पड़ जाए हमें देखना होगा, प्रैक्टिस पे, प्रैक्टिस के ऊपर डिपेंड करेगा आपकी कि हम देख के क्वेश्चन समझ जाएं कि यहाँ पर कौन सा टेस्ट लगा दें हम, ताकि हम चेक कर सकें यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है या नहीं है, ठीक है बात। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए इसके ऊपर, ये तो मैंने वही लिख दिया कि यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होगा आर का। Second question, f x equal to x to the power n upon one plus n, where x belongs to minus a to a and x less than one, ठीक है। तो इसको फिर हमने दो जगह ब्रेक कर लिया, u n x and v n x में। तो यू एन एक्स तो आ गया x to the power n और वी एन एक्स आ गया one upon n plus one. यहाँ पर हम सबसे पहले वी एन एक्स के बारे में देखें, वी एन एक्स हमारा मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग है and tending to zero as n tending to infinity, मतलब इसका लिमिट जीरो आ रहा है, ठीक है। तो पहली कंडीशन फुलफिल हो गई। दूसरा कंडीशन में क्या करना होगा, एस ओ पी एस फाइंड करना होगा, sequence of partial sum find करना होगा किसका, summation of U N x का। तो यू एन एक्स क्या है, x to the power n है, ठीक है। तो कितना हो जाएगा इसका, जब हम S one plus S two plus S three up to S n तक फाइंड करेंगे तो ये आ जाएगा mod x plus mod x square and so सारी पॉजिटिव वैल्यू ले ली इसकी।
और ये क्योंकि x की वैल्यू माइनस वन से प्लस वन के बीच में जा रही है तो ये लेस देन इक्वल टू हो जाएगा इसके a a square up to a n, ठीक है, समझ रहे हो ना कैसे, क्योंकि x की वैल्यू माइनस ए से प्लस ए के बीच में है, ठीक है। तो मॉड पे जब वैल्यू निकालेंगे, मॉड की वैल्यू तो पॉजिटिव आएगी वो तो, तो इसलिए हो जाएगा a plus a square plus a cube, सारे पॉजिटिव होते चले जाएंगे। और ये क्या बननी है, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन, मतलब ज्योमेट्रिक series बननी है। जो ज्योमेट्रिक series बननी है एन टर्म की, तो हम इसका सम फाइंड कर सकते हैं with the help of formula sum of GP से। तो क्या होता है, a one minus r to the power n upon one minus r, where r is the common ratio. यहाँ पर आर की वैल्यू भी ए, ए ही है और फर्स्ट टर्म भी ए ही है, तो यहाँ पर ये होगा a times of one minus a to the power n upon one minus a. Okay, ये आ गया, ठीक है, ये इसके बराबर है, तो हमने लिख दिया less than a upon one minus a. तो ये आ गया S O P S of summation U N x which is uniformly bounded. भाई तो बाउंडेड आ गया ना, एक नंबर आ गया आपको, तो बाउंडेड हो गया, इसका मतलब जो हमारा यू एन एक्स है वो बाउंडेड हो गया, यूनिफॉर्मली बाउंडेड हो गया। जब यूनिफॉर्मली बाउंडेड हो गया, दोनों कंडीशन फुलफिल हो गई। पहली कंडीशन ये थी कि वी एन एक्स हमारा डिक्रीजिंग होना चाहिए, यूनिफॉर्मली डिक्रीजिंग होना चाहिए और टेंडिंग टू जीरो करना चाहिए, मतलब उसका लिमिटिंग पॉइंट जीरो आना चाहिए। और सेकंड कंडीशन ये थी कि जो वी जो यू एन एक्स है वो हमारा यूनिफॉर्मली बाउंडेड होना चाहिए। तो हम कहेंगे जो हमारा गिवन फंक्शन है एफ एन एक्स, मतलब x to the power n upon n, n plus one, ये यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होगा। ओके, तो ये मैंने यहाँ पर लिख भी दिया है, इंप्लाइज करेगा कि f n x equal to is uniformly convergent on the given interval minus a to plus a. Second next question देखिए, if summation a n is absolutely convergent of real numbers then show that summation a to the power 2n into a n upon 1 plus 2 की power x की power 2n is uniformly convergent. Okay, so देखिए सबसे पहले क्या करना है, इसको हम एक डिफरेंट मेथड से देख रहे हैं। ये जो series है ये लेस देन इक्वल टू वन ही आएगा। हम देख रहे हैं कि one plus x to the power two n, x to the power two n नीचे है, ठीक है, तो ये वाला पार्ट तो लेस देन वन ही आएगा क्योंकि ऊपर है एक्स की पावर टू एन और नीचे इसमें थोड़ा सा ज़्यादा है, मतलब वन ऐड हो रहा है, तो ओवरऑल तो ये वन से लेस हो जाएगा फिर, तो mod of a less than equal to one. Then हमने अगर यहाँ पर इस ए एन से मल्टीप्लाई किया तो इधर भी एन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है, मॉड ऑफ ए एन, क्योंकि मॉड के अंदर लिया हुआ है तो इसलिए यहाँ पर ए एन से मल्टीप्लाई करने से यहाँ पर आ गया mod of a n. Okay, since summation a n is absolutely convergent, क्योंकि गिवन है कि ये जो एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट है, मतलब ये अगर हम दोनों साइड इस पर समेशन लगा दें, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, तो ये तो बन जाएगा यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट। तो इसका मतलब जो ये छोटे वाला है ये भी कैसा हो जाएगा, क्योंकि ये एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट है बड़ी वाली series, तो उससे छोटी वाली series जो है वो भी एब्सोल्युटली कन्वर्जेंस हो जाएगी। जब एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट है तो ये यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट हो जाएगी। तो ये डायरेक्ट हमने ऐसे ही चेक कर लिया इसको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब।
अब है नया टेस्ट Abel test. ये भी हमारे पास यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट को चेक करने के लिए है। ये हमारे पास चौथा टेस्ट है। सबसे पहले एम एन टेस्ट डिस्कस किया, उसके बाद वेस्ट्रास एम टेस्ट डिस्कस किया, उसके बाद Dirichlet test डिस्कस किया, अब हम Abel test डिस्कस कर रहे हैं। ये टेस्ट क्या कहता है कि हमारे पास series जो है वो U N U N X and V N X will be uniformly convergent होगा अगर इफ, जो पहली बात तो हम देख रहे हैं ना उसको V N X U N X के फॉर्म में हमने ब्रेक करके लिखा हुआ है, सेपरेट करके लिखा हुआ है, तो हम ये कहेंगे कि ये पूरा का पूरा यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होगा अगर पहली कंडीशन को सेटिस्फाई करे कि U N X is uniformly convergent on the given interval close interval a B and the sequence V N is monotonically decreasing. ठीक है, आप देख रहे हो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर वी एन एक्स जो है वो जैसे अभी पिछले वाले टेस्ट में क्या था कि जो वी एन एक्स है वो हमारे पास यूनिफॉर्मली बाउंडेड होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर ये कह रहा है कि जो V N U N X है वो हमारे पास यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होना चाहिए on given interval close interval a B. Last में ये कहता था, अभी Dirichlet test में वो ये कह रहा था कि जो वी एन एक्स है वो मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग होना चाहिए, तो इसमें भी ये कह रहा है कि मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग होना चाहिए and V N X uniformly bounded होना चाहिए। साथ साथ उसमें ये कह रहा था V N X monotonically decreasing होना चाहिए एंड कन्वर्ज टू जीरो होना चाहिए। इसमें ये कह रहा है कि जो वी एन एक्स है वो मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग होना चाहिए एंड वी एन एक्स जो है वो यूनिफॉर्मली बाउंडेड भी होना चाहिए क्लोज इंटरवल ए बी के अंदर। अगर ये दोनों कंडीशन फुलफिल होती हैं तो हम कहेंगे जो हमारी series offunctions है f n x equal to U N x and V N x uniformly convergent हो जाएगा फिर। ठीक है बात। चलिए इसके ऊपर एक क्वेश्चन देख लेते हैं। अब क्वेश्चन ये है कि if summation a n is uniformly convergent then what about the summation a n upon x to the n to the power x where x belongs to 0 to 1 close interval. So let summation fnx equal to summation a n upon x to n to the power x। ठीक है, ये दे रखा है यहाँ पर take V N x and U N x अलग अलग बना लिए यहाँ पर हमने, जो हमारा यू एन एक्स को मान लिया हमने समेशन ए एन, ये कन्वर्जेंट है भाई, तो क्योंकि दे ही रखा कन्वर्जेंट तो ये कन्वर्जेंट हो गई, और वी एन एक्स हो गया one upon x to the power n to the power x, ये डिक्रीजिंग है, डिक्रीजिंग सीक्वेंस है और यूनिफॉर्मली बाउंडेड भी होगा जीरो से वन के बीच में, क्योंकि इंटरवल दे रखा है जीरो से वन, पुट करके देख लो आप, एक्स की वैल्यू जीरो से वन के बीच में बाउंडेड ही रहेगा ना भाई, ज़ाहिर सी बात है एक्स की वैल्यू जीरो से वन के बीच में क्लोज इंटरवल बाउंडेड इंटरवल है तो one upon n to the power x भी बाउंडेड ही हो जाएगा इसके अंदर तो। ठीक है, तो ये कह रहा है कि हमारे पास वी एन एक्स मिल गया यूनि कन्वर्जेंट और यू एन एक्स मिल गया कन्वर्जेंट और वी एन एक्स मिल गया uniformly bounded and decreasing. Okay भाई समझ रहे हो ना बाउंडेड क्यों, मैंने नीचे लिख भी दिया वैसे इसको कि वी एन एक्स जो है वो one upon one n to the power x which is less than equal to one upon n to the power zero, ठीक है, which is equal to one. Okay, zero क्यों लिखा भाई, जीरो यूं लिखा क्योंकि मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग है और जब डिक्रीजिंग होता है तो पहले वाले पॉइंट के ऊपर मैक्सिमम देता है, मॉड का मतलब उसका हम मैक्सिमम वैल्यू फाइंड कर रहे हैं, ठीक है, इसलिए जीरो लिखा है एन की पावर जीरो, तो ये आ गया वन, तो बाउंडेड हो गया, ठीक है, यूनिफॉर्मली बाउंडेड हो गया। हेंस बाय Abel test क्या हो गया, Abel test से जो गिवन हमारी series offunctions है a n upon n to the power x वो यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट हो गया। I hope ये आपको क्लियर हो रहा होगा। ओके, फिर भी डाउट है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन ज़रूर बताएं, ठीक है ना।
चलिए अब कुछ प्रॉपर्टीज हैं इनकी। पहली प्रॉपर्टी कहती है कि if summation f n x is uniformly convergent and converge to f x, then if each term is continuous function then sum of function f x is also continuous. ठीक है, बात क्या हुआ कि जो हमारी series of function गिवन है अगर ये यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है एंड कन्वर्ज करती है किसी एफ एक्स के ऊपर, जब कन्वर्ज इस एफ एक्स के ऊपर करती है उसको हम क्या कहते थे, पॉइंट वाइज लिमिट कहते थे वहां पर। तो f n x uniformly convergent and converge करती है किसी एफ एक्स के ऊपर, then if each term is continuous function then sum of function f x is also continuous. समझ रहे हो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि f one, f two, f three, f four सारे जो f one, f two, f n जो है ये, ये कंटिन्यूअस फंक्शन है। ठीक है, each term is continuous function then sum of function, जो सम ऑफ फंक्शन है एफ एक्स वो भी क्या होगा, कंटिन्यूअस ही होगा। ठीक है, सेकंड सेकंड प्रॉपर्टी ये कहती है कि limit and a x tends to a f n x, जो हमारी series of function गिवन है limit x tends to a, वो किसके बराबर हो जाएगा, summation n tends to limit n tends to infinity f n x which is equal to limit x tends to a f x. मतलब यहाँ पर आप देख रहे हैं ये इंटरचेंज हो रहा है। ठीक है, बात इंटरचेंज हो रहा है, ये आ, अंदर चली गई लिमिट और ये इसके बराबर हो गया limit x tends to a f x. Okay, चलिए देखो ये कह रहा है प्रूव दैट लिमिट, ये बेसिकली इसके ऊपर है, इस वाले के ऊपर ये example ले लिया है। ये कह रहा है कि prove that x tends to one summation one to n n x square n cube plus x cube equal to ये। ठीक है, सिंस ये यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है in given interval close interval zero to k where k is positive number. ठीक है, इसके अंदर क्योंकि ये यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है सो बाय Abel test क्या होगा कि sigma and limit can be interchange. ठीक है, Abel test के अकॉर्डिंग सिग्मा और लिमिट को इंटरचेंज कर सकते हैं, मतलब लिमिट अंदर चला जाएगा। ठीक है, तो then limit x tends to one summation one to infinity a n x square n cube plus x cube equal to कितना हो जाएगा, one to infinity limit x tends to one n x square upon n cube plus x cube. ठीक है, मतलब ये लिमिट अंदर आ गई उठ के, which is equal to n upon भाई x x tends to one लिख दिया यहाँ पर, n cube plus n upon n cube plus one, ये बन गया। तो ये हमें प्रूफ करना था क्योंकि ये इसके अकॉर्डिंग का ना, ये ये जो रिजल्ट दिखा था ये वाला रिजल्ट है, ये वाला रिजल्ट अप्लाई किया यहाँ पर। ओके, ये कंडीशन फुलफिल हो रही है, continuous function and sum of function x also continuous, then limit x tends to a summation f n x equal to summation n tends to infinity f n x equal to limit x tends to a f x. ये वाली प्रॉपर्टी हमने यहाँ पर लगा दी है। ठीक है बात, तो ये प्रूफ हो गया यहाँ पर इससे। चलिए थर्ड प्रॉपर्टी देख लीजिए, if each term is integrable then sum of function f x is also integrable and Integration summation f n x equal to, अब ये कम्यूट कर रहे हैं दूसरे से कि समेशन बाहर आ गया, इंटीग्रेशन अंदर चला गया, F n x d x, यहाँ पर डी एक्स भी आएगा भाई, f n x d x equal to integration f x d x. उसकी तरह से ये ऑलमोस्ट जैसे हमने अभी देखा था ये वाला, जैसे हमने ये वाली प्रॉपर्टी देखी है ना समेशन और लिमिट के बीच में, वही ये भी है इसी तरह की बस, ठीक है। यहाँ पर इंटीग्रेशन और समेशन को इंटरचेंज किया गया है, ओके। लेकिन कंडीशन क्या है कि अगर उसका हर टर्म इंटीग्रेबल है then sum of function f x is also integrable होगा। और कैसे दिया जाएगा, वो ऐसे दिया जाएगा कि integration summation f n x equal to summation of integration f n x d x equal to integration f x d x, ठीक है। That is we can change the sign of integration and summation, मतलब इंटरचेंज कर सकते हैं उनको दोनों को, क्लियर। चलिए फोर्थ देखिए क्या है। फोर्थ को क्या कहते हैं, फोर्थ प्रॉपर्टी ये है कि समेशन एफ एन एक्स मतलब series ऑफ फंक्शन जो हमारी है वो convergent converge uniformly to fx and fnx is differentiable for each n and summation f dash nx converge to uniformly to gx then, अच्छा ये प्रॉपर्टी पहले भी आ चुकी है इस तरह की प्रॉपर्टी कि f dash जो होगा gx, f dash x जो होगा वो gx के बराबर होगा अगर हमारे पास वो series हमारी यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है और कन्वर्ज करती है fx के ऊपर, एंड एफ एन एक्स जो है डिफरेंशिएबल है, जब भी तुम डिफरेंशिएबल जब तो फर्स्ट डेरिवेटिव कर पा रहे हैं उसका for each n belongs to N, then जो series बनेगी डेरिवेटिव एफ डैश एन की जो series बनेगी वो कन्वर्ज करेगी यूनिफॉर्मली टू जी एक्स के ऊपर, और जी एक्स और एफ डैश एक्स जो होंगे वो बराबर होंगे। ये इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, ठीक है बात। चलिए नेक्स्ट एक नोट है सिंपल सा, if summation f n x is converge uniformly to f x and each f n x is differentiable then f x need not to be differentiable. अगर ये यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है series ऑफ फंक्शन और किसी कन्वर्ज कर रही है किसी एफ एक्स के ऊपर and each f n x differentiable है, तो ये कोई ज़रूरी नहीं है मे और मे नॉट वाली कंडीशन है, नीड नॉट बी डिफरेंशिएबल की जो फंक्शन है जिसके ऊपर उसने कन्वर्ज किया है एफ एक्स के ऊपर वो डिफरेंशिएबल हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। ओके, आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा। फिर भी कोई डाउट है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन ज़रूर बताएं, and if you like the content please like and subscribe the channel, और अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर भी करें क्योंकि ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। मैं सारा सिलेबस यहाँ CSIR NET JRF IIT JAM और GATE का डिस्कस करने वाला हूँ। ओके गाइज, चलिए थैंक यू अगेन।